गाइस, बहुत सारे लोग अपना वेट बढ़ाना चाहते हैं, बहुत सारे लोग अपनी मसल्स को बढ़ाना चाहते हैं, वेट को इंक्रीज़ करना चाहते हैं, पर वो ये सोचते हैं कि हमें कोई ऐसी डाइट पता चल जाए जो कि बहुत सस्ती हो, बहुत ही चीप हो, और उसको वो यूज़ कर लें, उसको वो खा लें, उनका वेट बढ़ जाए, उनका वेट बहुत तेज़ी से बढ़ जाए। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि कम पैसे में ही, कम बजट में ही आप जो है वेट इंक्रीज़ कर सकते हैं, मसल्स को बढ़ा सकते हैं। मेरे पास काफ़ी दिन से कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमें ऐसी कोई डाइट बताइए जो कि बहुत सस्ती हो, भाई हमें ऐसी कोई diet plan दे दो यार जो कि बहुत सस्ता हो, बहुत चीप हो, क्योंकि हम एक स्टूडेंट हैं, हमारे पास इतने पैसे नहीं है कि हम इतने ज़्यादा पैसे खर्च करें यार और हम अपना वेट इंक्रीज़ करें, हम अपनी मसल्स को बनाएं। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको CHEAP DIET PLAN बताने वाला हूँ जो कि बजट फ्रेंडली होगा, जिसमें आपको भरपूर मात्रा में प्रोटीन मिलेगा, कार्बोहाइड्रेट्स भी मिलेंगे और healthy फैट्स भी मिलेगा। तीनों चीज़ें आपको भरपूर मात्रा में मिल जाएंगी और साथ ही साथ जब आप ये चीज़ें यूज़ करोगे अपनी डेली लाइफ में तो आप अपना वेट इंक्रीज तेज़ी से कर पाओगे, बहुत आसानी से कर पाओगे। तो मैं आपको दोस्त आपका भाई ताबिश और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Skyking Health & Lifestyle। अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो पर एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और हाँ, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक छोटा सा सवाल पूछना चाहता हूँ कि आप लोगों की करंट वेट कितना है अभी, मतलब अभी आपका वेट कितना है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। दोस्तों आपको अपनी डाइट में सबसे पहले ओट्स ज़रूर ऐड करना है। दोस्तों जो ओट्स है ना, उसके अंदर कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं और अगर आप ब्रेकफास्ट में ओट्स कंज्यूम करते हो तो वो आपको हल्के हल्के एनर्जी देता रहता है और साथ ही साथ wait gain करने में, मसल्स को गेन करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। दोस्तों जो एक के जी ओट्स का पैकेट होता है ना, वो करीब आपको 100, 150, 200 रुपये तक के अंडर में आपको मिल जाएगा। कोई ज़्यादा महंगा भी नहीं आता है, वो करीब एक महीने तक आपका आसानी से चल जाएगा। और साथ में आपको हनी भी लेना है। दोस्तों अगर आप हनी यूज़ करोगे तो हनी में नेचुरल शुगर होती है, बहुत ज़्यादा बेनिफिट करने वाला है आपकी बॉडी को, आपकी health को, और साथ ही साथ आपका वेट भी बहुत तेज़ी से इंक्रीज होगा। तो आप जो है एक शीशी हनी की ले आइए और साथ में ओट्स वगैरह कंज्यूम करिए। तो हनी भी बहुत चीप मिलता है, बहुत सस्ता मिलता है, इतना महंगा नहीं आता है। और ओट्स का पैकेट के रेट भी मैंने आपको बता दिए, इतना महंगे नहीं आते हैं। दोनों को आप मिक्स करके खाओगे दूध के साथ में तो आपका wait gain बहुत तेजी से होना शुरू हो जाएगा। ये मील जो है आप ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ये आपको एनर्जी भी देगी, आपको healthy भी बनाएगी और आपका वेट भी बढ़ेगा। दूसरी चीज जो आपको लेकर आनी है वो है खजूर का एक पैकेट लेके आना है। दोस्तों आपको अपनी डाइट में खजूर जरूर ऐड करना है। दोस्तों खजूर के अंदर नेचुरल शुगर होती है और साथ ही साथ उसके अंदर काफी अच्छी क्वांटिटी में कार्बोहाइड्रेट्स भी होते हैं जो कि हमें एनर्जी देते हैं, ताकत देते हैं कोई भी काम करने के लिए, और साथ ही साथ आपका वेट भी बढ़ाएंगे, आपकी मसल्स भी इंप्रूव होंगी यार। एक पैकेट जो है आपको खजूर का जरूर लेके आना है, वो काफी दिन तक चल जाएगा। और आप जो है एक दिन में कितनी खजूर खाएं, आपको करीब 5-6 खजूर जरूर खाना ही खाना है। और जो एक पैकेट मिलता है वो करीब 100, 150 या 200 रुपए तक का आपको आसानी से मिल जाएगा। आप जो है महीने में 2 पैकेट भी कंज्यूम कर सकते हैं, खा सकते हैं। अगर आपको बजट थोड़ा कम है तो एक पैकेट एक महीने के अंदर जरूर कंज्यूम करें, बहुत चीप होता है, बहुत सस्ता होता है एंड वेट इंक्रीज करने में बहुत ज्यादा मदद करेगा। दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग अपनी wait gain का diet plan शेयर करते हैं, मसल गेन का diet plan शेयर करते हैं, तो उसके अंदर एलमंड्स, बादाम जरूर होते हैं और काजू भी होते हैं और वॉलनट्स भी होते हैं। तो दोस्तों जो काजू होते हैं, बादाम होते हैं, वॉलनट्स होते हैं, वो बहुत ज़्यादा महंगे होते हैं, बहुत ज़्यादा कॉस्टली होते हैं।
जो एक नॉर्मल स्टूडेंट होता है, नॉर्मल बंदा होता है, उसका इतना बजट नहीं होता है कि वो उनको बाय कर पाए, वो उनको खरीद पाए। तो इसका मैं ऑल्टरनेटिव आपको बता देता हूँ। आपको क्या करना है, आपको पीनट्स लेना है, या मूंगफली के जो दाने होते हैं वो खरीद लेना है, या फिर आपको मूंगफली ही खरीद लेनी है। वो बहुत चीप होती है, बहुत सस्ती होती है, और आप भुने चने भी खरीद सकते हैं। ये दोनों चीज़ें आपको करीब दो सौ से तीन सौ रुपये के अंडर मिल जाएंगी। और जब आप दोनों चीज़ें यूज़ करोगे, इसके अंदर healthy फैट्स भी मिलता है, अच्छी क्वांटिटी में प्रोटीन भी मिल जाए, थोड़ा बहुत कार्बोहाइड्रेट्स भी आपको मिलेगा। तो आपको क्या करना है, ये चीज़ें अपनी डाइट के अंदर जरूर ऐड करें, भुने चने और आपको क्या करना है, पीनट्स लेके आनी है, मूंगफली लेके आनी है। ये दोनों चीज़ें आपको अपनी डाइट में ज़रूर लेना है। अगर आप अपनी डाइट में ये दोनों चीज़ें ऐड करोगे तो आपको अच्छी क्वांटिटी में protein, carbohydrate and healthy fats मिलेगा, जो कि आपका wait gain करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। दोस्तों जितनी भी मैं चीज़ें आपको बता रहा हूँ ना इस वीडियो में, ये हाई इन कैलोरीज हैं, लो इन बजट, मतलब कैलोरीज आपको ज़्यादा मिलेंगी और इनका बजट काफ़ी कम है, जो कि ईजिली हर कोई बाय कर पाए, हर कोई खरीद पाए और अपनी मसल्स गेन कर पाए, अपना वेट बढ़ा पाए। तो आपको क्या करना है, भुने चने लेना है और साथ में पीनट्स भी लेना है। बात करते हैं अगली चीज़ के बारे में, वो ये है कि लंच करते हो जब भी आप या फिर डिनर करते हो तो आपको कोशिश करना है कि मैदा से बनी हुई रोटी बिल्कुल अवॉइड कर देनी है, बिल्कुल भी नहीं खानी है। अगर आप मैदा से बनी हुई चीज़ खाते हो तो उससे होता क्या है, हमारी बॉडी खराब होती है, हमारी health खराब होती है और साथ ही साथ आपका wait gain नहीं फैट गेन हो जाएगा और साथ ही साथ जो आपका डाइजेशन भी खराब होने के चांसेस रहेंगे। तो आपको क्या करना है, जो घर से बनी हुई रोटी होती है ना, जो घर की बनी हुई रोटी होती है, वही रोटी आपको कंज्यूम करनी है। अगर हम बात करें सब्जी की, तो सब्जी में आपको क्या करना है, दाल लेना है या फिर पनीर लेना है या फिर राजमा लेना है या फिर छोले लेना है या फिर बॉइल्ड चिकन भी कंज्यूम कर सकते हैं आप। तो अगर आप ऐसी चीज़ें कंज्यूम करोगे, इस तरीके से मील अपनी डिज़ाइन करोगे, तो आप इजीली बहुत ही आसानी से अपना वेट इंक्रीज कर सकते हो, वेट को बढ़ा सकते हो। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि लंच एंड डिनर का जब भी टाइम होता है तो आपको इस तरीके से रखना है, थोड़े बहुत राइस भी खाना है, थोड़ी बहुत रोटी खाना है, आपको जो है दाल भी रखना है, पनीर भी रखना है, राजमा, छोले, इस तरीके से कोई ना कोई सब्जी जरूर होना चाहिए। आपको कोशिश करना है कि अपनी जो डाइट होती है, अपनी जो मील होती है, जैसे कि बड़ी जो मील होती है, जैसे कि डिनर होता है या फिर लंच होता है, तो उसमें जो है प्रोटीन की क्वांटिटी जरूर होना ही चाहिए। बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, वो है आपको कि आपको पीनट बटर जरूर लेना है ब्राउन ब्रेड के साथ में। दोस्तों अगर मैं पीनट बटर की प्राइस की बात करूं तो करीब तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, जितना भी आपका बजट है वो यार कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है और केजी पर डिपेंड करता है कि हाफ केजी का बाय कर रहे हो या एक केजी का बाय कर रहे हो, तो आप उस तरीके से बाय कर सकते हैं, खरीद सकते हैं यार। वो करीब आपका एक महीने तक आसानी से चल जाएगा यार। तो आपको ब्राउन ब्रेड के साथ में जरूर यूज करना है, उसके अंदर बहुत अच्छी कैलोरीज मिलती है यार, आपका वेट इंक्रीज करने में, आपकी मसल्स को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करेंगी। अगर आप वर्कआउट करते हो तो वर्कआउट से आधे घंटे पहले brown bread plus peanut butter जरूर लें। अगर आप ये मील कंज्यूम करोगे तो आपको बहुत अच्छे से एनर्जी मिल जाएगी और आप अच्छे से वर्कआउट कर पाओगे यार। तो आपको ये मील जरूर कंज्यूम करना है अगर आप वर्कआउट करते हो। अगर आप वर्कआउट नहीं भी करते हो तो आपको कोशिश करना है कि ये मील जरूर कंज्यूम करनी है if you want to gain weight. बात करते हैं अगली पॉइंट के बारे में, वो है प्रोटीन पाउडर को लेके। दोस्तों बजट आपका कम है, प्रोटीन पाउडर आप खरीद नहीं पाओगे यार, तो मैं आपको इसका ऑल्टरनेटिव बता देता हूँ जो कि कम पैसे में आपको मिल जाएगा। वो ये है कि आपको एग की पूरी ट्रे बाय कर लेना है। जो एग की ट्रे होगी ना, वो करीब जो है डेढ़ सौ रुपये, एक सौ साठ, एक सौ इस तरीके से मिल जाएगी। और जो अंडा होता है ना, तो उसके अंदर लीन प्रोटीन होता है और जो प्रोटीन है वो बहुत ज़्यादा मदद करेगा आपका वेट इंक्रीज़ करने में और साथ ही साथ आपकी मसल्स को बढ़ाने में। तो आपको एग की ट्रे बाय कर लेनी है और एक महीने में आप जो है करीब तीन से चार से पाँच ट्रे बाय कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और साथ ही साथ आपको एक दिन के अंदर पाँच से छः अंडे खाना ही खाना है यार। अगर आपको अच्छी तरीके से weight gain करना है, healthy तरीके से weight gain करना है, तो आपको करीब पाँच से छः अंडे एक दिन में ज़रूर कंज्यूम करना है। और अंडे में हाई क्वालिटी प्रोटीन होता है जो कि आपकी मसल्स को जाके लगेगा। और आप जो है अंडे कब खा सकते हैं, आप मॉर्निंग में भी कंज्यूम कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और आप वर्कआउट के बाद तो ज़रूर कंज्यूम करें, ज़रूर खाएं, अगर आप जो है प्रोटीन पाउडर वगैरह यूज़ नहीं कर रहे हैं। बात करते हैं अगली मील के बारे में। जब भी आप सोने के लिए जाओ तो सोते टाइम आपको मिल्क लेना है या फिर आप एलमंड ले सकते हैं अगर आपका बजट थोड़ा सा सही है, यानी बादाम ले सकते हैं। अगर आप बादाम नहीं ले सकते तो आप पीनट्स वगैरह ज़रूर अपनी डाइट में रखिए। जब भी आप सोने के लिए जाओ करीब आधे से एक घंटे पहले ये मील कंज्यूम कर सकते हैं, बहुत अच्छा रहेगी आपके लिए, आपका वेट भी इंक्रीज होगा, आपकी मसल्स भी गेन होंगी यार। तो ये चीज़ें आपको ज़रूर अपनी डाइट में ऐड करनी है। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने जा रहा हूँ, ये पॉइंट अपने दिमाग में ज़रूर रखना। पहला पॉइंट वो ये है कि आपको कैलोरिक सरप्लस में रहना है। दोस्तों अगर आप कैलोरिक सरप्लस में रहोगे, यानी कैलोरीज की बढ़ोतरी करते रहोगे, तो आपका weight gain डेफिनेटली हो जाएगा। और जो weight gain होता है ना, वो ऐसा नहीं है कि आज आपने स्टार्ट किया कल आपका weight gain हो जाए। तो आपको क्या करना है कि कैलोरी सरप्लस में रहना है यार, मतलब कैलोरी सरप्लस में रहोगे, अच्छे अच्छा खाना खाओगे, healthy खाना खाओगे, तो आपका weight gain डेफिनेटली हो ही जाएगा। नंबर टू, आपको क्या करना है, वर्कआउट जरूर करना है, एक्सरसाइज जरूर करना है। एक्सरसाइज में यह बात कर रहा हूँ कि वेट ट्रेनिंग की सबसे इंपॉर्टेंट होती है weight gain वालों के लिए वेट ट्रेनिंग, यानी वजन उठाना है, आपको जिम में जाना है। आपकी एज कितनी भी है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपने पंद्रह सोलह जो है एज क्रॉस कर ली है तो आप वर्कआउट कर सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। जिम में जाइए, वेट्स उठाइए यार, तो उससे आपकी मसल्स भी बनेंगी, आप healthy तरीके से weight gain भी कर पाओगे। बात करता हूँ लास्ट पॉइंट के बारे में, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है यार, वो ये है कि आपको कंसिस्टेंट रहना है और अपने आप को किसी और से कंपेयर नहीं करना है। मैं आपको बताऊं, जो भी इंसान weight gain करना चाहता है ना, तो वो कुछ ही दिन फॉलो करता है, पाँच दिन फॉलो कर लेंगे या दस दिन फॉलो कर लेंगे या पंद्रह दिन फॉलो कर लेंगे, कहेंगे यार मेरे अंदर कोई भी चेंजेस नहीं हो रहे यार। तो प्लीज़ अपने दिमाग में एक चीज़ नोट कर लीजिए, अच्छी चीज़ें होने के लिए वक्त लगता है, टाइम लगता है। तो आपको लगातार अच्छा अच्छा खाना खाना है, अच्छी एक्सरसाइज करनी है और अपने आप को दूसरे लोगों से कंपेयर बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप ये चीज़ें फॉलो करोगे एंड ये डाइट प्लान फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपका weight gain हो ही जाएगा यार। दोस्तों ये थी आज की वीडियो, अच्छी लगी हो लाइक करें वीडियो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और आपको कोई भी सवाल हो, कोई भी क्वेश्चन हो, मुझे मैसेज करें Instagram पर, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा यार। कोई भी क्वेश्चन हो सकते हैं मुझसे पूछ सकते हैं, पर्सनल प्रॉब्लम हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो, मुझे मैसेज करें यार। लाइक करें, इस वीडियो को जरूर शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, ताकि वो भी अपना weight gain कर पाएं। लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। ऑल द बेस्ट यार, दोनों टेक केयर, बाय।